सरदियों में ना हाथ बहुत जादा बेजान रूखे और फट जाते हैं मेरी खुद के तो मैं क्या करती हूँ कि मैं कोई भी बॉड लोशन लगाती हूँ तो उससे कोई फायदा नहीं हो पाता लेकिन मेरे हाथों में बहुत जादा क्रैक्स आ जाते हैं जैसे फटी एडिया होती है ना तो ऐसे मेरे हाथ फट जाते हैं तो उन हाथों को मॉस्टराइज करने के लिए मैं बनाती हूँ घर में ही एक बहुत बढ़िया मॉस्टराइजर सीरम तो यह serum मैं अपने हाथों पे apply करती हूं और जितने भी जब भी मेरे हाथ फट जाते हैं तो धीरे धीरे वो repair होने शुरू हो जाते हैं तो यह body lotion इतना ज्यादा कारगा रहना है कि आप बजार के कोई बढ़िया से बढ़िया body lotion इस्तिमाल कर लो इसके आगे साब fail है तो चलिए यह body lotion बनाते हैं घर के ही समान से तो इसके लिए चाहिए होगा हमें गुलाब जल एलोवीरा जैल और एक ग्लीसरीन 20 MLA और विटैमिन E का एक capsule और एक खाली spray bottle तो दोस्तों यह 4 से 5 चीज़े चाहिए और जिस चीज़े आपको इलर्जी है वो स्किप कर सकते हो तो खाली bottle को साफ करके आप उसे सुखा लेजिए ठीक है और सबसे पहले जितना हम बना रहे हैं उतना हम सबसे पहले डारेक्टी इसके तो यह ग्लीसरीन 20 ml है तो मैंने पूरी की पूरी ग्लीसरीन इसके अंदर डाल दी ग्लीसरीन जो होता है उसके इंबर इतनी बढ़िया कॉलिटी होती है स्किन को इंप्रूफ करने की फटे हातों को फटे हातों को फटे एडियों को फटे चहरे को मतलब कोई भी बोडी के और कहीं भी कट फट लग रहा हो ग्लीसरीन इसको रिप्ले करने के सबसे पढ़िया काम करती है तो आप देख रहें मैंने इस बॉटल के अंदर सबसे पहले ग्लीसरीन डाल दी उसके बाद जित्मी ग्लीसरीन डालनी है उतना ही डबल उसमें रोस बाटर डालने यह जो मैं मैं मॉस्टराइजर बना रही हूँ यह काफी मैं हलका बना रही है असलिए कि हम अगर अगर अपनी चहरे पे प्लाय करें तो बहुत ज्यादा भार ही लगे तो मैंने इसमें एक बॉटल भरके गुलाब जल डाल दिया है और अब मैं एक और बॉटल गुलाब जल की डाल र कोई भी आपके पास अलोवीरा जयल है आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं लेकिन धियान रखें नैचुरल जो फ्रेश अलोवीरा जयल है वो नहीं डालना क्योंकि इसके अंदर प्रेजरवेटिव नहीं होता है और यह जो है यह वला जो रेडिमेट होते हैं यह काफी दिन तो इसके अंदर में एक ही बिटेमिनी का कैपसूल डालऊंगे अगर आपको यह पोल पहलए तो डाल लीजे ज्ञाद से ज्यादा दे ला ऍटैक है तो यह ऐकर दिया है उसके बाद हमें इसे अच्छे से कैप को लगाकर बोटल की स्प्रे बोटल की कैप लगा देनी है और अच्छे से शेक कर लेना है शेक करने से क्या होगा यह जितनी भी समान मैंनिस में डाला है न मिक्स हो जाएगा और मिक्स होने के बाद तुम्हारे पास एक इतना बढ़िया बोडी लोशन है आप इसे अपने चहरे पर स्प्रे करिए सुबा उपते ही आप इसे स्प्रे करिए अपने कटे फटे हातों एडियो यहां तक कि 15 साल की बच्चों के पर भी आप इसे अपलाई कर सकते हैं तो इस इसे लगाने के बाद मेरे ना हातों में फटना और छिलना जितना भी प्रॉबलम होती है आप इसे चार दिन अपलाई करिए चार दिन बाद आपको असर खुद नजर आएगा ठीक है कोई मैजिक नहीं है कि लगाया और एक्दम से हो गया ताइम लेगा 304 दिन का टाइम ल और गलिसरीन काफी लोग यूज करते है फटे होटो पर भी लगा लेते हैं ठीक है ऐलोविरा जयल की कॉलिटी तो आप जानते है यहलोविरा जयल के कितने गुण है ठीक है तो इस स्प्रे को अपने चेहरे पर लगाए और स्किन के किसी भी पाट में लगाई यह और पोचाए तो comment box में comment